इसमें जो है कि <clears throat> दूसरा वाला ना कि
Yes sir.
अगर ए बी जीरो है <laughs> तो ये तो आसान है ना, ए बी को जीरो रख, क्या ए बी इक्वल है। तुम देखो पहला इक्वेशन क्या बन रहा है, तुम ये बताओ मुझे, मल्टीप्लाई कर दो मैट्रिक्स को, पहला इक्वेशन क्या है?
Sir A x plus B y is equals to B by two.
हाँ, A x plus B Y is equal to B by two. दूसरा इक्वेशन क्या है?
B x plus a y is equals to a by two.
अब पहला ऑप्शन क्या कह रहा है?
A equals to B पे सर बोला है कि system lie on the line x plus y equals to half.
और शुरू में ही बता रखा है ए नॉन जीरो है, बी नॉन जीरो है, शुरू में बता रखा है ना।
Yes sir, non zero real number.
हाँ तो बताओ अगर ए बी इक्वल रख दूंगा मैं तो क्या होगा इस इक्वेशन का? ए बी इक्वल रख दो इसमें, बी को ए रख दो,
Yes sir. तो सर ये हो जाएगा sir two b x plus b y equals to b by two हो जाएगा। बी कॉमन ले लेंगे, बी कॉमन ले लेंगे, x plus y equals to b by two, b b cut जाएगा sir, x plus y equals to half आ जाएगा।
हाँ then B काट, बी काट दो, हाँ तो क्या लिखा है पहला ऑप्शन?
एक्स प्लस वाई, हाँ सर ट्रू हो गया तो।
तो ट्रू हो गया। सेम चीज उसमें करो दूसरे वाले में, बी को माइनस ए को माइनस बी रख के देखो ऐसा बनेगा क्या, ठीक है।
Yes sir.
बाकी लोअर क्लास में इस तरह के कॉन्सेप्ट थे ना, हमें याद है टेंथ क्लास में हम पढ़ते थे A one x B one y is equal to C one, A two x B two y is equal to C two. This has unique solution. पहला कब? इफ एंड ओनली इफ होता था,
Sir a one upon a two is not equal to b one upon b two.
यही लगा दो ना, इससे ही बाकी सीधी आ जाएगा।
Yes sir.
तुम पढ़ते थे नो सॉल्यूशन कब?
A one upon a two is equals to b one upon b two is not equal to c one upon c two.
हाँ बस वही चीज लगा दो यहाँ पे, दो वेरिएबल के वही वो रूल काम करेगा ना, जो बचपन में पढ़ा वो रूल भी यहाँ काम करेगा। Infinite solution, a one upon a two is equal to b one upon a two बराबर सी वन हो, तो अगले दो ऑप्शन के लिए लगा लो, ठीक है, तो इससे हो जाएगा।
Okay sir, हो जाएगा सर।
हम्म।
सर एक चीज़ और सर अ, मतलब डिस्कस करना था सर, जैसे जो जैसे सर एमसीक्यू और NET में तो सर इतना प्रॉब्लम नहीं होता है, सॉल्व हो जाता है, लेकिन सर मल्टीपल सिलेक्ट में सर हालत ख़राब हो जाती है सर इतना।
हाँ इसलिए एग्जाम में लास्ट में अटेम्प्ट करना चाहिए और बहुत केयरफुली एक एक ऑप्शन को फूक फूक के चेक करना चाहिए कि ट्रू है कि फॉल्स है। एमसीक्यू में एक ट्रू मिल गया आगे बढ़ जाओ, NET में नंबर आ गया पुट कर लो, लेकिन यहाँ पे हर ऑप्शन तुम्हें श्योरली डिसाइड करना पड़ेगा कि ट्रू है कि फॉल्स है, तभी जाके आगे, वरना क्या तीन ऑप्शन तुमने सही डिसाइड किया, एक ऑप्शन में तुक्का मार दिया, तो तीनों ऑप्शन का मेहनत बेकार, क्योंकि मार्क्स तो मिलने नहीं है, फिर मार्क्स तभी मिलने हैं जब चारे, तो इसके लिए बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए टॉपिक्स की, तब ऐसा हो पाएगा।
यस सर।
तो इसमें बस वही कि तुम सब्जेक्ट नॉलेज ठीक करो, प्रैक्टिस करते रहो, क्योंकि
हाँ सर एक चीज़ और है सर, जितने सर मल्टीपल सिलेक्ट वाले हैं सर उसमें कैलकुलेशन कम है, वो सर पूरा सर कॉन्सेप्ट बेस पे सर पूछ रहा है।
कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन पूछते हैं ना, तो इसलिए दो मार्क्स के होते हैं और उसमें तुम्हें एंड में इसलिए एग्जाम में कहते पहले एनएटी कर लो, फिर एमसीक्यू, फिर एमएसक्यू, या पहले एमसीक्यू करो फिर एम एनएटी करो फिर एमएसक्यू पे आओ। एमएसक्यू एंड में करो क्योंकि उसमें बहुत टाइम भी जाएगा और गलतियां भी हो सकती हैं और मार्क्स भी कम आने के चांस रहते हैं अगर थोड़े से मिस्टेक कर दिए तो। ये चीज़ें हैं, तो उसको ठीक करने का तरीका ये प्रैक्टिस करते रहो, सब्जेक्ट नॉलेज बढ़ाओ, प्रैक्टिस करते रहो, एक्यूरेसी बढ़ाने की कोशिश करो, है ना, तभी होगा।
Okay sir. Okay sir, thank you sir.
Ji thank you. किसी का रह गया? अमित आपका रह गया क्या? आपने सॉल्व?
मैंने भेजा है उसका ग्रुप पे वो स्टेटमेंट वाला, एक बार देख लो मधुर।
अच्छा भेज दीजिए आपने तो।
ठीक है, देखता हूँ।
हाँ ये उनका हर्ष भेजा था। हाँ ये है वो ऑलरेडी सॉल्यूशन है उसका, तो ये कोई प्रूफ भी कर रखा है इन्होंने। आ, देखो इन्होंने ये दिखा दिया जो यहाँ हम लिख रहे थे, जो चीज़ें ये लिख रहे थे ना, तो यहाँ क्या दिखा दिया गया, तो यहाँ ये दिखा दिया कि ये जो चीज़ है ना B N less than A N है, आ, ये कह रहा है, ये जैसे दिखा रहा है कि
सर ये मैंने ऐसे कर लिया G M less than A M, और सर ए एन वाला सीक्वेंस है वो इंक्रीजिंग है, बी एन वाला डिक्रीजिंग है, तो इनफाइनाइट पे जाके कन्वर्ज कर जाएगा सेम लिमिट पे।
हाँ ए एन इंक्रीजिंग है और B N डी एन डिक्रीजिंग है, तो बी एन तो एन जब ज़्यादा वैल्यू कम होगी तो इसका मतलब है
B N decreasing है। और सर एग्जांपल ले लिया था zero great less than one less than two sir, तो वो सॉल्व कर ली थी इनिशियल के दो तीन नंबर्स।
बी एन आपके इंक्रीजिंग आए डिक्रीजिंग आए?
सर बी एन डिक्रीजिंग आया, ए एन इंक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग है, तो ये उल्टा लिख दिया मैंने। तो यहाँ पे जो रिलेशन आएगा कुछ, अच्छा ऐसा बनेगा, हाँ बी एन डिक्रीजिंग है और एन इंक्रीजिंग है, इस तरह से है। और बाद में आप ये दिखा दो, अगर यहाँ से पूछा जाए A N into B N निकालोगे तो क्या आएगा। अच्छा इसमें एक ये रूल आ जाता है शायद, यहाँ पे पता है क्या होता है, एक और ध्यान दो, ए वन बी वन यहाँ ऐसा होता होगा, A one B one is equal to A two B two, ये ऐसा आ जाता है, A N into B N is equal to L आ जाता है एट द एंड। हाँ और बाद में ये भी समझ आ जाता है एंड आई थिंक ये टू आ जाता है, चेक कीजिए ऐसा आएगा। और बाद में ये भी आ जाता है कि limit of A N is equal to limit of B N, तो यहाँ से आ जाता है L into L is equal to two, तो एल स्क्वायर इज टू, तो L is plus minus root two. चूँकि ये पॉजिटिव टर्म वाला था तो इसलिए माइनस रूट टू बाहर हो जाएगा, तो दोनों का आंसर रूट टू आता है। दोनों के लिमिट इक्वल होंगे और दोनों के रूट टू होंगे। यहाँ तक मुझे याद आ रहा है, हमने सॉल्व किया है पहले मैंने, तो इस तरह से कुछ होता है। सो आप ये चेक करो, A one into B one, A two into B two, N into B N सब इक्वल आएगा। किसके इक्वल आएगा?
Sir one point four one four के आसपास ही आ रहे हैं।
हाँ वो आएंगे, बस मैथमेटिकली कैसे करोगे ये क्वेश्चन है यहाँ पे कि how will you prove A N A one into A two two के इक्वल है, ये कैसे दिखाएंगे हम? इसके लिए क्या रूल था, कोई तरीका था? जैसे इसने क्या किया है, सॉल्यूशन भेजा है ना, देखो तो यहाँ पे तुमने ऐसा नहीं दिखाया, तुमने क्या किया, अच्छा ए, हाँ ए प्लस बी बराबर ए बाई टू बराबर ए, और वहाँ से आ गया, हाँ तो ए बराबर इक्वल दिखा दिया लिमिट, देखो लिमिट एक तरीके से इक्वल दिखा दिया, लिमिट इक्वल दिखा दिया ना इसने, कैसे दिखाए? सो मान लिया कि ए, ए, ए एन ए पे जा रही है, बी एन बी पे, मतलब लिमिट इक्वल दिखाने के लिए वो मान लिया कि ए एन की लिमिट ए है और बी एन की लिमिट बी, तो ए एन बराबर रूट ए बी और बी बराबर A plus B by two, इसको साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लो आप, तो क्या इससे निकल के आएगा A is equal to B. So ये वाला पार्ट हो गया जो मैं कहना चाह रहा था, यहाँ तक ठीक है ना। ये देखो मैंने मान लिया ए एन की लिमिट ए है, बी एन की लिमिट बी है, ठीक। सो कर पाओगे सिंप्लीफाई? देखो अच्छा तो यहीं से आ जाएगा टू बी बराबर दिस, तो यहाँ से आ जाएगा, ये तो यहीं से आ जाएगा ना, यहाँ से टू बी, सो ए बराबर बी तो यही बता देगा, और वहाँ से भी ओके है, ए बराबर बी रहेगा, पॉजिटिव है तो ठीक है, हम्म, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या प्रूफ हो रहा है, मैंने क्या किया, जैसे ए एन को ए रख दिया जहाँ भी, क्योंकि N tends to infinity A N है, तो इसमें डाउट कहाँ है आपको अभी, के डाउट कहाँ बचा है,
हम्म, हो गया सर, हो गया, कन्वर्ज हो गया।
हो गया ना। सो क्योंकि इक्वल हो गई तो हम रख देंगे यहाँ पे तो आ जाएगा, इस तरह से है। अब बस ये दिखा दो, ए वन बी वन निकालो, ए टू बी टू निकालो, दिखा दो, इक्वल आ जाएगा, तो उससे आ जाएगा। और ये लिमिट दोनों की इक्वल हो गई, A N, A is the limit of A N sequence, B is the limit of B N sequence, तो वहां से रूट टू रूट टू दोनों की लिमिट आ जाएगी, ठीक है। ये बस चेक करो, ए वन बी वन निकालो, ए टू बी टू निकालो, ए एन बी एन निकालो, सब टू आएगा।
ठीक है। बाकी detail return solution IIT JAM MS का सॉल्यूशन बुक में फोर्टीन, 2014 के पेपर में है, उसको एक बार खोल के देखो बुक चैप्टर में, उसमें ये सॉल्ट यही सब्जेक्टिव आया हुआ है, ये तो एम ए में ऑब्जेक्टिव आया है, एम एस में सब्जेक्टिव आया हुआ है, तो वहाँ डिटेल सॉल्यूशन उन्होंने लिख रखा है, प्रूव कर रखा है कैसे रूट टू से यहाँ पे किया, तो उस तरह से हो जाएगा। एक बार चेक करो वहाँ पे और आ जाएगा, हो तो गया ही। चलिए, तो आई थिंक किसका बचा है, सो हाँ जी अमित, सो हो गया आपका कि बाकी है क्वेश्चन हुआ आपसे?